आयाम डिस्को टैमसर टन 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 वा के आओ चालू था के वरा सौरी हाँ हेलो से जैने उसमें आप लोग का स्वाग थे और आज की रेक नियोज शुरू करते हैं दोस्तों यहाँ वहाँ इदर उदर भटक भटक के मैंना आप लोग लिए गर्म गर्म टेक नियूज हमेशे की तरह लेके आ गया हूँ कल की टेक नियूज भी ट्रेंडिंग पर थी दस वीडियो लगातार हमारे ट्रेंडिंग पर गए हैं आपके प्यार और सपोर्ट से बहुत बहुत शुक्रिया एक चीज़ तो मानी पड़ी दोस्तों हमारे चैनल पर आपने हमारी टेक नियूज को सबसे पॉपुलर बना द आप से मिलेगे आप से मिलके मुझे बहुत अच्छा लगता है तो देखेंगे इवेंट के अधर मारा आने वाला है एनिवेस दोस्तों जाना देवेसिंग करते हैं मैं बहुत बोलता हूँ और फड़ावट से आज की रेक्टियूस शरू करते हैं तो मेले कबर की बात करते फिफ्थ मार्च को छोड़ा जाएगा जी हाँ और ये बहुत ही गर्व मैसूस हो रहा है मुझे कि हमारे देश की सिक्यूरिटी के लिए बहुत हेल्प करेगा और इसका फर्स्ट लुक इस तरो ने ट्विटर पर डाल दिया आप देख सकते हैं इस तरीके का ये उसके बाद बहुत सारे और भी हमें देखने को बलेंगे इसका जो वेट होगा वो 2268 किलोग्राम का होगा और ये कितने 1000 किलोमेटर आर्थ के ऊपर रहेगा और बिट में जो हमारे देश के ऊपर जो वो सर्विलिंस के तोर पर बॉर्टर सिक्यूरिटी के लिए इस्पेश इसकी काफि सरी चीज़े हमने कर दिया मतला सब कुछ हो चुका है इंबॉक्सिंग हो गया बहुत कुछ हुआ है तो यह आएगा 6th March को उसके अन्बॉक्सिंग आपको मिल जाएगी ठीक है दोस्तों फोन अब देखते है क्या होता है क्या प्राइस होती है यह तो हमें थोड आपको बैटरी मिलेगी अब दोस्तों इसकी प्राइस लीक हो गई है जब प्राइस लीक हुई दोस्तों जब मैंने देखा अगर यह सही होता है तो आई शपत धमाल होने वाला है मतलब 30,000 से प्राइस शुरू होने वाली दोस्तों आप देखेंगे चाइनिस करनसी में यह मैनेज करेंगे मुझे नहीं बता लेकिन एनिवेस पाउफुल गेमिंग फोन बहुती पहुती एग्रेसिव प्राइस पर आ रहा है वैसे इसके बारे में आपको क्या खैल है आप कमेंट करके बता सकते हैं तो यहांपर दोस्तों आपको की दरफ से खबर आ रही है ओपो का Find X2 या फिर Find X2 Pro इसकी कुछ लाइफ फोटो पहली बार यहां पर निकल करा चुकी यह 6th मार्च को जाएगा चाइना में और इसी महीने में अभी मार्च आए कि नहीं नहीं आया ना अचा यह मार्च के महीने में हमें इंडिया में देखने को मिलेगा बहुत इंट्रेस्ट चमकी लिदार आपको बैक मिल रहा है कर्व डैजे से कैमेरी की तरफ गौर करेंगे तो उपर देखेंगे हाइब्रेट जूम आपको मिल रहा है पैरिस्कोप में लग रहा है सीन है यहां पर और आपको 64 मेगा पिसल भी मिल सकता है ट्रिपल कैमेरा सैडप है एनिवेस डिस 10 मार्च को जो लॉट्च होने वाला है इंडिया में नहीं आएगा दोस्तों इंडोनेशिया का उनका जो ऑफिशिल पेश्ट वीवो का उन्होंने वहां पर उसकी लॉंच डेट बता दिये तो शायद इंडोनेशिया में यह दस तारीक हो जाएगा और जो वहां पर उन्हो सब्सक्राइबर करतें जा रहा है और इंडिया में कुछ और ही आएगा वैसे आप मुझे दोस्तों में ज़रू से कमेंट करके बताएं वीवो की वी 19 series में आपको इंटरेस्ट है नहीं है जो भी वह आप मुझे झामेंट करके बता सकते हैं तो यहां पर दोस्तो topics darator very जो भी इंडिया में premium smartphones sold हुए थे पूरे 2019 की लिष्ट यहां पर आ गई है ओविसली वन प्लस लीट करता है 33% शेर उसका उसके बाद Samsung 26% Apple 25% लेकिन लास्ट में अगर आप देखते हैं आईला या तो रियल मी दिख रहा है जिहां 2% पर है बहुत बढ़ी बात है दोस्तों के रियल मी प्रीमियम सेग्मेंट में अपना नाम डाला है जबकि उनका X2 Pro आया था जो अविसले वो प्रीमियम सेग्मेंट करता तो वह भी बहुत ज्यादा विका होगा और अदर्स में देखेंगे बच्छे कुछे जो विचार है वो 14% में लेकिन इमेजिन दोस्तों रियल मी X2 Pro जो शायद एंड के आसपसी लांच हुआ था 2019 में सम्धिंग और यह लिस्ट में आ चुका है प्रीमियम स्मार्टफोन की जो बह जी हाँ और मैं आपको बताता हूँ 55 मिनिट्स में यह फुल चार्ज होगा जी हाँ तो ऐसा यहाँ पर जो वो लीक आई है जो देखके काफी लीक नहीं है तो ऑफिशल सोरी देखके काफी अच्छा लग रहा है कि बहुत बढ़िया आपको फार्ट चार्जर बॉक्स में म बहुत देखके कि प्रटी प्रों के फुचर रेंडर से यहाँ पर निकल कराचुके यह बढ़ा जारे कि रेड्मी के ठेटी प्रों कुछ ऐसे ही आपको मिलेका पीछे से तो सेम होगा रेड्मी के टिटी जैसा लेगिन सामने आपको नौच तो मिलेगा नहीं क्योंकि जब आप इंडिया में Redmi Note 8 Pro इस्तेमाल करते हैं, तो thankfully आप आपको Android 10 का update मिलेगा MIUI 11 पर बेश तोगो, obviously और अभी फिलाल के लिए बहुत selected users हैं, जो उनको भेज रहे हैं, मतब फेस mode में दीरे-दीरे आप सभी लोगों को मिलना शुरू हो जाएगा, तो ये कुछ इसके screenshot पर निकल करा है, तो अगर आप Redmi Note 8 Pro इंडिया में यूज कर रहे हैं और Android 10 का वेट कर रहे थे तो तोड़े ही दिनों में दोस्तों आपको ये update मिल जाएगा, उसके अलावाद दोस्तों बात करते हैं मेन मुद्दे की आज, तो Redmi Note 9 Note 9 Pro और Redmi 9 इनकी launch date यहाँ पर leak हुई है और ऐसा बताया दे रहे हैं कि 14 March को ये smartphones एंडिया में launch होने बारे हैं, जिया, ऐसी बात है यहाँ पर हो रही है, और मुझे लगता है शायद सही भी है दोस्तों कि इसी महीने में obviously Redmi के नए phones हमें देखने को मिल सकते क्योंकि Realme ने धमागा तो करी दिया C3 और 66 Pro अगरा रहे तो ये लोग भी लेकर आएगे, वैसे Redmi 9 में बताया जारे कि आपको G70 वाला process में मिलेगा, वही सेम जो हमें Realme C3 में मिल रहा है, और Redmi Note 9 Note 9 Pro की बात करें, तो Note 9 Pro में बताया जारे कि आपको मिलेगा 720G और Redmi Note 9 की फिलाल के लिए कि बात नहीं हुए तो 14 March को दोस्तों ये smartphones आएंगे उसके अलावा क्या price होती है, क्या खास होता है, ये तो जो आएगा, मैं आपको ज़रूस इसके बारे में बता दोगा क्या आपको बता है कि दोस्तों, वर्ल्ड की सबसे पहली LED, जी हाँ, LED जो light होती है Light Emitting Diet, जिसको हम बोलते भी है वो दोस्तों किसने बनाया था, कब invent हुआ था, 1962 में आया था दोस्तों और Nick Hallow Yanker के है उन्होंने इसको बनाया था, जी हाँ तो आज की दिने उस्ते में बतीमित करता आपको आज की दिने उस पसंद आएगी, अगर आपको पसंद है तो आप ज़रूस इस वीडियो को लैक करिए, ये नीचे वाला वीडियो देख लेना, अगर आपको आईकू 3 लेना है, तो आप वहला वीडियो जाके देखना, आपकी हल्प हो जाएगी मिलते हैं आप से अगले वीडियो में ने वीडियो के साथ, टेल रहने हो गिरे डे, और आलवेस कीप स्मालिंग